हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आपको सिर्फ दो चीज़ों से काफ़ी सुंदर हैंगिंग प्लांटर बना के दिखाऊंगी, जिसके लिए मैंने लिया है एक, ये है एक सनमाइका का टुकड़ा जिसके ऊपर मैंने कीलों से छेद कर लिया है। एक प्लांटर मैं इसका बना के दिखाऊंगी और एक प्लांटर स्टैंड मैंने जो ये गत्ता होता है इसका बनाया हुआ है। ये सिंपल जो गत्ता आता है ब्राउन कलर का वो है। अगर आप इस गत्ते से बनाना चाहते हैं तो इससे बीच से कट करके इसको डबल कर लें, किसी गम की मदद से इसको डबल करके चिपका लें, जिससे ये और ज़्यादा मजबूत हो जाता है। और इसके ऊपर से आप कोई रंगीन पेपर या इसमें पेंट कर लें, जिससे ये थोड़ा सा कलरफुल दिखे। ये ली है मैंने एक चूड़ी और ये हैं चार धागे। इन चार धागों को बिल्कुल बराबर हिस्सों में आपको कट करना है। आप अपने इच्छा के अनुसार इसकी हाइट रख सकते हैं, लंबी या छोटी, जितना आपको प्लांटर ऊंचा या छोटा चाहिए। और बस इस बात का ध्यान रखना कि जो धागे की लेंथ है वो चारों की बराबर हो। ये लिया है मैंने एक बीड्स, इसे मैं इस धागे के अंदर डालूंगी। आप चाहें तो इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और जो सनमाइका का ये छेद है इस पर इसको फंसा के नीचे से एक गांठ लगा लेंगे। इसी तरीके से हमें चारों जो हमने इसमें छेद किए हुए हैं उनमें इन धागों को फंसाना है और नीचे से एक एक गांठ लगा देनी है। ये काफ़ी जल्दी और आसानी से बन जाता है, इसको बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप इसमें बड़े छोटे पॉट आसानी से टांग सकते हैं या फिर कोई भी आपके पास शो पीस हो वो भी इसमें आप टांग सकते हैं। काफ़ी देखने में ये काफ़ी अच्छा लगता है। ऐसे ही जो हमने ये सिंगल हैंगिंग प्लांटर बनाया है इसी तरीके से आप इसे डबल भी बना सकते हैं। बस हमें तागे की लेंथ थोड़ा ज़्यादा लेनी होती है और इसी तरीके से उसमें नॉट बांध के वो का, वो भी काफ़ी आसानी से और काफ़ी अच्छा लगता है। आप इसमें कोई भी डेकोरेशन का सामान रख सकते हैं। आपकी खाली वॉल को ये काफ़ी अच्छा लुक देगा। ये देखिए, अब मैं इसमें चारों में नीचे से नॉट बांध के आपको दिखाती हूँ। मैं इसमें एक अपना आर्टिफिशियल प्लांट रख देती हूँ। इसमें जो भी चीज़ रखें बस ये ध्यान देना कि उसका वेट थोड़ा सा लाइट हो। और अगर आप पॉट में कुछ प्लांट लगा के रखना चाहते हैं तो पॉट हमेशा प्लास्टिक के हो, जिनका वेट थोड़ा सा हल्का रहता है। देखिए ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। अब मैं आपको अपना दूसरा हैंगिंग प्लांटर दिखाऊंगी जो मैंने बनाया हुआ है कागज़ के गत्ते का। वो मैंने बनाया हुआ है डबल। जैसे ही हम सिंगल वाला हैंगिंग प्लांटर बनाते हैं हमें सेम वैसे ही दूसरा वाला भी बनाना है, बस हमें धागा थोड़ा सा लंबा ले लेना है। इस प्लांटर को बनाए हुए मेरे पास अभी दो महीने हो गए हैं। ये मैंने अपने इंडोर ही रखा हुआ है और जो दो महीने से काफ़ी अच्छे से चल रहा है। आप भी इस तरीके से वेस्ट सामान से ये हैंगिंग प्लांटर बना सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.